प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रभीवार को गोवा में मोपा इंटरनेशनल एरपोर्ट का उद्खाटन किया और इस एरपोर्ट की अधारशीला नवंबर 2016 में उन्होंने ही रखी थी ये गोवा में दूसरा हवाई अड़ा है जबकि पहला डाबोली में मौचूद है इस एरपोर्ट को लेकर गोवा की मुख्यमंत्री परमोत सावंत्री घोशना की है इस हवाई अड़े का नाम राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और विजेपी के दिगज नेता मनोहर परिकर के नाम पर होगा बता दे आपको कि परिकर का मार्च 2019 में निधन हो गया था इस मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि मुझे इस बात की खुशी है कि इस इंटरनेशनल एरपोर्ट का नाम स्वर्ग्यमंत्री परिकर के नाम पर ही रखा गया है और अब आने इसके अधास चुला रखी और कई अडचनों के बाद आज ये शानदार हवाई अटा बन कर तयार है इस सरकार के आने से को लेकर भी उन्होंने बताया कि नजरिया जो है वो बदल गया है और इसको लेकर पीम ने अपने संबोधन में कहा कि हमारे देश में इंफ्रस्रक्ट को लेकर भी दर्शकों तक जो द्रिष्टी कोन रही है उसमें सरकार द्वारा लोगों की जरूरत से ज़्यादा वोट को प्राथमिक्ता दी गई है इस वज़ा से अकसर ऐसी योजनाओं पर हजारो करोड रुपे खर्च किये गए हैं जिसके जरूरत नहीं थी उन्होंने कि सरकार जाने के बाद इस हवाई अड़े के लिए बहुत कुछ नहीं किया गया लंबे समय तक ही यह प्रोजेक्ट लटका रहा आज यह शांदार हवाई अड़ा बनकर तयार है तो बतादे आपको कि गोवा इंटरनेशनल हवाई अड़े अड़े अएरपोर्ट के उधखाटन के बाद पियम मोदी ने कहा है कि पिछले आठ साल में बहातर हवाई अड़े बनाए गए है बतादे आपको कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने रभीबार को गोवा में मोपा इंटरनेशनल एरपोर्ट का उधखाटन किया और इस एरपोर्ट के अधार शीला नवंबर 2016 में रखी है और इसके बाद ही 2016 में उन्होंने इसके धार शीला रखी थी ये गोवा में दूसरा हवाई अड़ा है जबकि पहला डाबोली में मवजूद है इस एरपोर्ट को लेकर गोवा के मुखे मंतरी परमोद सामंत ने खोशना की इस हवाई यड़े का नाम राज्य के पूर्व मुखे मंतरी और बीजेपी के दिगज नेता मनोहर परिकर के नाम पर होगा और बताते चले आपको कि परिकर का मार्च 2019 में निधन हो गया था और इस मौके पर प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी ने कहा कि मुझे इस बात की खुशी है कि इस इंटरनेशनल एेरपोर्ट का नाम स्वर्गे मनोहर परिकर के नाम पर रखा गया है और अब आने वाले हर व्यक्ती स्वर्गे मनोहर परिकर को याद रखेगा उन्होंने कहा कि 6 साल पहले मैंने यहां आकर इसकी अधार शीला रखी कई अर्चनों के बाद आज ये शांदार हवा यद्डा बन कर तयार है और इस सरकार के आने से ही इंफ्रास्रक्चर को बनाने वारे नजरिया ही बदल गया है और पीम ने अपने संबोधन में ये भी कहा कि हमारे देश में इंफ्रास्रक्चर को लेकर दर्शकों तक जो द्रिश्टी कोन रही है उसमें सरकारों द्वारा लोगों की जरुवत से ज़्यादा वोट बैंक को प्राथिमिक्ता दी गई है और इस वजह से अकसर ऐसी परियोजनाओं का हजारों करोर रुपे खर्च किये गए और जिसके जरूरत नहीं थी उन्होंने कहा कि जब अटल बिहारी वाजपई की सरकार केंदर में थी तब इस हवाई अड़े की प्लैनिंग हुई थी मगर उनकी सरकार आने के बाद इस हवाई अड़े के लिए बहुत कुछ नहीं किया गया लंबे समय तक ये प्रोजेक्ट लटका रहा आज ये शानदार हवाई अड़ा बन कर तयार है गुजरात में अति हासिक जीत के बाद भुपेंद्र पटेल सुमवार को ही लगातार दूसरी बार मुखे मंत्री पद की शपत लेंगे पटेल के साथ कुछ नए मंत्रियों के भी शपत लेने की संभावना है मंत्री मंडल में अनुभावी चहरों के साथ साथ युवाओं का एक कॉमिनीशन देखने को मिलेगा और बिजेपी ने भुपेंद्र पटेल की शपत ग्रहन को मेगा शोव बनाने की तैयारी कर ली है और इस शपत ग्रहन में शामिल होने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी रविवार शाम को एहमदाबाहत पहुँच गए है आपको बतादे कि इसके अलावा ग्रह मंत्री अमिच्षा, रक्षा मंत्री, राजनात सिंग और बिजेपी अधियाक्षा, जेपी नड़ा समेत, बिजेपी शासित, राज्यों के मुखे मंत्री और केंद्रिय मंत्रे भी कारेकरम में शामिल होंगे और बुपेंद्र पटेल ने चुनाओं में सबसे ज़्यादा 1.92 लाख वोटों के अंतर से घाट लोडिया सीट जीती है बुपेंद्र की लोग प्रोफाइल बिजेपी नेताओं में गिंती होती है वे कड़वा पाटिदार समाज से सियम बनने वाले पहले नेता है उन्होंने सितमबर 2021 में पहली बार विजे रुपानी की जगा ली थी और मंतरी मंडल को लेकर इन नामों की चर्चा थी बतादे आपको कि सुत्रों की माने तो उनका कहना है कि विजेपी में नए मंतरी मंडल को लेकर अंतिन डौर में मन्थन चल रहा है और पार्टी के सामने जाती और छेत्रिय परतिनिरत्तों को साधनी की सबसे बड़ी चनोती है मंतरी मंडल में विजे रुपानी और भूपेंद्र पटेल कैबिनेट के कुछ अनुभवी चहरों को फिर से मौका दिये जाने की भी संभावना है इसके साथ पार्टी युवाओं और महिलाओं को भी परतिनिरत्तों देने की तयारी में है वहीं हार्दिक पटेल के नाम को लेकर कहा जा रहा है कि फिलहाल उनके मंतरी बनने की संभावना ना के बराबर है तो भुपेंद्र पटेल आज सीम पत की शपत लेने जा रहे हैं जिसको लेकर तयारी अलगातार जारी थी और आपको बता दें कि भुपेंद्र पटेल आज सीम पत की शपत लेंगे बता दे आपको कि गुजरात में ही एतिहासिक जीत के बाद भुपेंद्र पटेल सोंबार को लगातार दूसरी बार मुखे मंत्री पत की शपत लेंगे और पटेल के साथ कुछ नए मंत्रियों के भी शपत लेने की संभाब ना है आपको बताते चलें कि इसको लेकर मंत्री मंदल के अनुभवी चहरों के साथ साथ ही युवाओ के एक कॉमडिनेशन देखने को मिलेगा आपको ये भी जानकारी दे दें कि आज भुपेंद्र पटेल शपत लेंगे और इसके साथ ही बिजेपी ने भुपेंद्र पटेल के श यहाँ पर अभिवार शाम को ही पहुच गए हैं जानकारी ये भी है तो आपको बता दे कि गुजरात में बिजेपी नेती हासी का जीत हासिल की है और पार्टी ने राज्ये में 156 सीटों पर जो जीत है वो हासिल की ये गुजरात में किसी भी पार्टी का अब तक का सबसे अच्छा परदर्शन है इससे पहले कॉंग्रेस ने उनिस सो पचासी में ही 149 सीटे जीती थी लेकिन इस बार कॉंग्रेस सिर्फ 17 सीटों पर ही सिमट गई है तो जानकारी आपको दे रहे हैं जहां पर बताया जा रहा है कि भूपेंद्र पटेल के साथ कुछ विधायक भी मंत्री मंपद की जो है वो शपत ले सकते हैं इनमें रिशिकेश पटेल, अनुभाई देसाई, रागवजी पटेल, कुवर जी और बावलिया और इसके साथ ही मोलू भाई बेरा, बलवन्त सिंग राजपूत, पुर्सोत्तम सोलंकी, मुकेश पटेल, भानुमेन बाबरिया और बचु खाकर, कुवेर डिडोर, जगदीश विश्वकर्मा और भीखु परमार, देवा भाई, पंजाब भाई मालम, प्रभुवल और पांसेरिया हर्श संगवी शामिल हैं हाला कि हार्दिक पटेल और कलपेश ठाकोर मंत्री पद की शपत लेंगे या नहीं इस पर अभी सस्पेंस जो है वो बरकरार है आपको ये भी बता दें कि पियमोदी के लावा गरी मंत्री अमित श्या और बिजेपी अध्यक्ष, जेपी नड़ा, राजनात सिंग, नेतिन घटकरी, मंसुख, मांडविया, पुरसोत्तम, रुपाला जैसे दिगज नेता भी इस कारेकरम में शामिल होने वाले हैं जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक बिजेपी शासित राज्यों के बारा से ज़्यादा मुख्य मंत्री और उप्र मुख्य मंत्री भी कारेकरम में हिस्सा लेने वाले हैं और इसके साथ ही आज की शपत ग्रण समारों में तिरवेंदर सिंग रावत, बाबुलाल मरांडी और केशो परसाद मोर्या, जेन सुख देव, मेर और परमोत साबंत, प्रेम सिंग तोमर, शर्वरंद सोनोवाल शामिल होने वाले हैं और बिजेपी के स्टार परचारक और यूपी के मुखे मंत्री योगी आदितनात को भी नेवता दिया गया है साफ संदेश देने का प्रयास है कि बिजेपी को जीतना बड़ा जनादेश मिला है और उतना ही भव्वे अपना शपत ग्रण समारों भी होगा गुजरात विधान समा चुनाओं में बिजेपी ने परचंट जेत हासिल की है तो आपको बता देश के लावा ग्रे मंत्री अमित्षा, रक्षा मंत्री राजनात सिंग, बिजेपी अधियक्ष, जेपी नडड़ा समेत जो बिजेपी शासित राजे के मुख्य मंत्री और केद्रिय मंत्री भी कारिकरम में शामिल होंगे भुपेंद्र पटेल ने चुनाओं में सबसे ज़्यादा एक दश्मिलो 92 लाख वोटों के अंतर से घाट लोडिया सीट जीती है भुपेंद्र की लोग प्रोफाइल बिजेपी नेताओं में गिंती होती है वे कड़वा पार्टी दार समाग से सीअम बनने वाले पहले नेता हैं उन्होंने सितंबर 2020 में पहली बार विजे रुपानी की जगाली थी और मंतरी मंडल को लेकर इन नामों की चर्चास रही है आपको बता दे कि सुत्रों की माने तो विजे पी में नए मंतरी मंडल को लेकर अंतिन दौर में मंथन चल रहा है और पार्टी के सामने जाती और छेत्री परतिनित्तों को साधरे की सबसे बड़ी चुनोती है मंत्री मंदल में विजे रुपानी और भुपेंद्र पटेल कैबिनेट के कुछ अनुभवी चहरों को फिर से मौका दिया जाने की भी संभावना है इसके साथ पार्टी युबाव और महिलाओं को भी परतिन दृत्तो देने की तैयारी में हैं हार्दिक पटेल के नाम को लेकर फिलाल सस्पेंस बना हुआ है फिलाल उनके मंत्री बनने की संभावना ना के बराबर है राजनिटी का गलियारों में इन दिनों हर्याना के मुखे मंत्री मनोहर लाल खटर को उनके पद से हटाने संबंधी अटकले चल रही है अब मुखे मंत्री मनोहर लाल खटर ने खुद परतिकिर्या दी है कि सीम खटर ने कहा है कि कुछ लोगों को हर रात सीम बदल कर सोने की आदत है उन्होंने कहा है कि व्यक्तियों के अनुसार कुछ भी नहीं बदलेगा, हम टीम है, हम फेस्बुक ट्वीटर पर फैसला नहीं करते है मुखे मंत्री ने ये बाते करणाल में कही, करणाल में वो एक कारेकरम में शामिल होने पहुंचे थे और नतत्योप में ही बदलाव को लेकर उन्होंने ये कहा कि वीजेपी में हम लोग पढ़ के लिए काम नहीं करते हैं वीजेपी का सीयम जो भी होगा वो लोगों के लिए काम करेगा बतलाव की बाते करदे वालों पर तंज कसते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जब अपने काम से ठक जाए तो मेरे पास आए उन्होंने कोई दूसरा काम बता दिया जाएगा मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि हमारा उदेश आपके लिए काम करना है कौन मुख्यमंत्री आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन मुख्यमंत्री बनेगा इसके बारे में BJP में लोग नहीं सोचते हैं उन्होंने कहा कि BJP से आने वाला कोई भी CM या PM लोगों के हित में काम करेगा यह हमारी विचार धारा का हिस्सा है, यह हमारी उपलब्दियों का हिस्सा है यह हमारे घोशना पत्र का हिस्सा है, हम सामोहिक निर्णने लेते हैं मुख्यमंत्री ने कहा कि सोशल मीडिया पर जो चल रहा है उससे इस तरह के फैसले नहीं लिये जाते हैं ग्यान वापी केस में ही AIMIM अध्याश अजदुदीन ओवेसी उनके भाई अकपरुदीन ओवेसी और सपापर्मुक अखलेश यादव की ही को लेकर जो चर्चा चल रही थी उसको लेकर भी बात सामने आई है चल तो बता दे आपको की बढ़ सकती है समस्या ऐसा सामने जानकारी सामने आरे है वेसी और अकलेश के मुष्किले बढ़ जाएंगी यसी ख़बर सामने आरही है बतहा मिश्यावाटर थी जिए बात सामने बढ़ सकती है की ऑवेसी और जो अखलेश यादव थी जहां हेट स्पीच मामले में ही आज सुनवाई भी होगी ये भी जानकारी है तो ओवेसी की मुश्किले बढ़ने वाली हैं ख़बर क्या है वो हम आपको पूरी बता देते हैं दरसल सभा अखलेश परमुक जो है अखलेश यादव की हेट स्पीच को लेकर ही आज MP MLA कोट में बढ़ता ही की गई थी बता दे आपको कि तीनों नेताओं की तरफ से हिंदू आस्था को ठेश पहुचाने वाली कथि तो ब्यान बाजिवारांसी के ग्यान वापी परिसर में और शिंगार गौरी मामले की सुनवाई के दोरान की गई थी सपा बर्मुक अकलेश यादव न आते हैं ओवेसी ने भी ग्यान वापी मस्जिद में मिले कथित शिवलिंग को लेकर टिपड़ी की थी उन्होंने कथित शिवलिंग को फवारा बताया था ओवेसी ने मुसलिम से वहां जाकर नमाज पढ़ने और वजू करने की भी अपील की थी वहीं उनके छोटे भाई अ और इसी खबर पर हमारे साथ यूपी से बेरो हैट दानिश वार्सी हमारे से जुड़ चुके हैं दानिश पूरा मामला क्या है विस्तार से बताईएगा पहले 6 डिसमबर के मामले में जो है चौक खाने से रिपोर्टा लगती गए ती जिसपर वकील दूबरा ये आरूप लगाये गये था और अकलेश चादोर वेसी पर कि बलती मनाने के तहंट ये आरूप लगते और मारकाने के तेहिया रूप रखे तेहिए रूप रिक्रिय पोन आज शरंगार को और यह मामले में अग्यान वैपी मस्जिद के मामले में तीन अरॉपी जो हैं वो जिसा अबुरुदी नुएसी असुपी रूएसी और अखले शैदों इंपर वारारसी में कोड़् में एंडि वहाँ पर आस्था प्रिकट हो जाती हो जोग़ाए फर्वार वया है मैं भाना दे लिए रात में रात कि रात में बपाने में पंपंग नयो गुरा वाथ बॉत आसे को उसे बिए च्या रात कि श्ववारा बें लेहाए और थायर है मि कि स्वेड 않जा रागर बींडे इसे पर उसी गिर गए हैं विवादी टिपड़ी सीधा ऑफवान राम के उपर गिती इसको लेकर के भी पर उसी पर कही आरोप नहीं श्यामील हो गया है इसको लेकर के आज वारणासी कॉर्ट में सुनवाई होनी है और इसमें आरोप तै होने हैं किसमें क्या करवाई हो गी विभाण सब्सक्राइए hon एक प्रमिश कंगेशे हैँ झालिभा है। सब्सक्राइब कशम फब्सक्रास है विखें एक्रमासी कोट के सभी हो बन्त करूष मेंगर में एकशा唱 है। जे दानिश इस पूरे मामले को लेकर राजनितिक मोड पे देखा जाए तो किस तरह के विवादत बयान चल रहे हैं? जे देखे, हैट स्पीच के मामले में जो विवादत बयान दिये गए हैं, उसको कहीं में कोर्ट में शामिल करके और बढ़ावा दिया जा रहा है। इस पर संद्वाई होनी है। जो विवादत बयान चल रहे हैं, जो पर कहिं है को करवाई जा रहे हैं। और वारारसी कोट में जो इसकी अपील की गई है उस तो भी कहीं है निए राजमीतिक मॉटिवेट के पहला है देखमें यह जेए कि इसमें इसंत्र पछ परज के लोग क्या वायन दिस्लें है ili पछ पर पढ़िए वह बा्यान देते हैं यह सुचने वाले बाते हैं कि सुम्हाविती फार्टी के खाते में दो सीथ आई हैं और यह भाजपा के खाते में इसे राजमीते गल्यारे में तेही परड़ेगी और आपसे केश टाउन के साथ साथ तारभी मुद्बियों हैड़ स्पीच के मामले बढ़ेंगे जे दानिश आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुणने के लिए और आहम जानकारी देने के लिए तो हेड़ स्पीच मामले को लेकर आज सुनवाई होगी बता दे आपको कि ओवेसी और अखलेश यादव की मुश्किले जो हैं वो बढ़ सकती है देश के कई हिस्सों में तापमान में घिरावट आने के बाद सर्दी का खासा असर देखने को मिल रहा है आपको बता दें कि कुछ जगों पर कोफ़े से लोगों की परिशानी जो है वो लगातार बढ़ गई है दक्षिन भारत के कई हिस्सों में पिछले दो दिन से चक्रवाती तुफान अपना असर दिखाने के बाद कमजोर पड़ गया है हाला कि दक्षिन के राज्ये में सोंबार यानि की बारा दिसंबर यानि की आज को ही बारिश की भी संभावना जताई गई है उदर पहाडों पर बरफबारी की वज़ा से पारा नीचे गिरा है और ठंड बड़ी है और पक्षमी जो भी छोप के असर के चलते ही पहाडी इलाकों में हो रही बरफबारी का असर अब पूरे उत्तर भारत में महसूस होने लगा है दिल्ली अंसियार के साथ ही पंजाब हरियाना यूपी गुजरा समेत कई हिस्सों में नयूंतम तापमान में गिरावट होने की संभावना है दिसंबर का महीना लगभग आधा खतम होने को है लेकिन यहां भी उतनी ठंड नहीं पड़ रही है जितनी की अमोमन इस दोरान पड़ती है और दिल्ली में सोंबार को नयूंतम तापमान 9 डिगरी और अधिक्तम तापमान 28 डिगरी सेल्सेस पर बने रहने की संभावना है वहीं आज भी सुभा के वक्त यहां कोहरा चाय रहने की संभावना है मौसम विभाग के अनुसार बताया गया है कि आने वाले दिनों में तापमान में गिरावट आएगी 13 दिसंबर से अधिक्तम और नयूंतम तापमान में 2 डिगरी सेल्सेस तक की कमी आने की भी संभावना है 12 दिसंबर से तेज हवाय चल सकती है और अगले 2-3 दिनों तक राजधानी को परदूशन से राहत भी मिलेगी और विवार को राजधानी में परदूशन का स्तर बेहत खराब दर्ज किया गया है मद्य परदेश के कई हिस्सों में तापमान गिरने के बाद से ठंड बरकरार है और ठंडी हवाय चलने की वज़ह से दिन के तापमान में भी कमी आई है और इस हफते से मौसम बदलने की संभावना है और परदेश में कई जगों पर बादल छाय रहने के साथ बारिश का अनुमान है और इसकी वज़ह से दिन के तापमान में और गिरा बटाई की मौसम विभाग के अनुसार बताया गया है कि यूपी की राजधानी लखनव नयुंतम तापमान 12 डिग्री और अधिक्तम तापमान 27 डिग्री सेल्सेस दर्ज किया जा सकता है और सुभा के वक्त कोहरा चाय रहेगा और उदर गाजियाबाद में नयुंतम तापमान 11 डिग्री और अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेलसेस के आसपास बने रहने की संभावना है जम्मो कश्मीर के मंदे और उचे इलाकों में पिछले दिनों बरभबारी हुई है बरभबारी का ये सिलसिला जारी रहने की संभावना है हिमाचल परदेश में भी पहाड़ी हिलाकों के अगर बात करें तो पहाड़ी हिलाकों में भी बरभबारी हुई है और 13 और 14 दिसंबर को भी एक अन्य पस्चमी वी छोग के परभाव के चलते हिमाचल परदेश में बरभबारी होने की संभावना है और पहाडों पर बरभबारी के चलते मैदाने इलाखों में पारा और गिरेगा और ठंड बड़ेगी दक्षिन भारत के कई राजों में आज भी बारिश होने की संभावना जताई गई है आंदर परदेश, दक्षिन करनाटर और उत्तर आंत्रेक दमिलाडू में हलकी से मध्यम बारिश के साथ कही कही तेज बारिश की भी आशनका जो है जताई गई है केरल और लक्षदीब के कुछ हिस्सों में हलकी से मध्यम इस्तर की जो बारिश है वो हो सकती है तेलंग गाना के कई हिस्तों में हलकी बारिश के आसार हैं और इसके अलावा दक्षिन ओडिसा और विधर्ग, मराट वाड़ा और दक्षिन मध्य महरास्ट में कुछ जगों पर हलकी बारिश हो सकती है और जमू कश्मीर, लदाग और हिमाचन परदेश में भी बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है तो दिल्ली में परदूशन से अब राहत मिलने वाली है, जानकारी सामने आई है कि दिल्ली में परदूशन से राहत मिलेगी, वहीं ठंड का परकोब जो है वो लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है बता दे आपको कि मौसम विभाग ने अलट जारी कर दिया है और इसके साथ ही उत्तर भारत में और जादा कपी वाली ठंड बढ़ने वाली है बताया जारा है कि दक्षिन के कई राज्यों में अब बादल भी बढ़सेंगे और ये भी अनुमान है कि बारिश होने के बार ठंड का जो पर कूप है वो लगातार बढ़ता ही चला जाएगा तो आपको जानकारी दे रहे थे मौसम की जहां पर बताया जारा है कि पहाडों पर बरबारी की वज़ह से पारा नीचे गिरा है और ठंड बढ़ी है और अगर पश्चमी विच्छोप के असर के चलते बर्त करें तो फिर असर के चलते ही पहाडी इलागों में हो रही बरबारी का असर अब पूरे उत्तर भारत में महसूस होने लगा है दिली अंसियार की बात कर लें तो दिली अंसियार के साथ ही पंजाब, हरियाना, यूपी, गुजरात समेत कई हिस्सों में नियुंत्म ताफमान में गिरावट होने की संभावना है और दिसंबर का महीना लगभग आदा खतम हो चुका है लेकिन यहाँ अभी उतनी ठंड होती हुई नहीं दिखाई दे रही है लेकिन बारिश के बाद लगातार ठंड बढ़ सकती है फिलाल इस बुलेटन में इतना ही खबरों का सिंसला लगातार जा रही है आप देखते रहिए निउसबर्ल इंडिया